गुड मॉर्निंग कैसे हो? अच्छे हो? गुड। I hope आप सब अपने अपने घर में अपने फैमिली के साथ अच्छे हो और खुश हो। तो चलो बच्चों, आज हम लोग फिर से पढ़ने आ गए हैं और हमें क्या पढ़ना है? मैंने आपको कुछ दिनों से क्या सिखाया है, क्या सिखा रही हूँ? फ्रूट्स नेम। तो आज हम लोग फिर से फ्रूट्स नेम लिखेंगे, बट डिफरेंट फ्रूट्स के नेम लिखेंगे, कुछ अलग। जैसे मैंने पहले आपको एप्पल और बनाना सिखाया फर्स्ट डे, फिर मैंने सेकेंड डे आपको क्या लिखना सिखाया? गुआवा एंड मैंगो, यानी कि इसको बोलते हैं अमरूद और आम। आज हम लोग क्या लिखेंगे? G R A P E S, grapes. Grapes किसको बोलते हैं? यस, अंगूर को। अंगूर को क्या बोलते हैं? ग्रेप्स। आप सबको ग्रेप्स खाना बहुत पसंद है, गुड, खाना भी चाहिए। ग्रेप्स जो है टू टाइप्स मिलते हैं, एक ब्लैक कलर का होता है, एक ऑरेंज, अरे सॉरी ग्रीन। ग्रीन को हम लोग ग्रेप्स तो बोलते हैं और जो ब्लैक कलर का होता है उसे हम लोग ब्लैक ग्रेप्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। ग्रेप्स हमें खाना चाहिए। अंगूर अभी तो विंटर सीजन में ग्रेप्स का सीजन भी है, ठीक है। नेक्स्ट लिखेंगे papaya. P A P A Y A, P A P A Y A, papaya. Papaya किसको बोलते हैं बेटा? यस, पपीता को बोलते हैं पपाया। और बहुत सारे बच्चों के घर में पपाया ट्री भी होगा, होगा ना? पपीता का पेड़ है, गुड। और पपाया भी हमें खाना चाहिए, ये भी हमारे स्टमक के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ऐसे तो सारे फ्रूट्स खाना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, आ, पपाया भी हमें खाना चाहिए। इससे हमारे जो कभी-कभी स्टमक में प्रॉब्लम आता है ना बेटा, तो पपाया खाने से बहुत सारे जो पेट की बीमारी होती है वो दूर हो जाती है। तो आप लोग कोशिश करोगे कि सारे फल खाने की कोशिश करोगे। बहुत सारे बच्चे लोग नाखुश होते हैं, ये नहीं खाना वो नहीं खाना, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। जितने भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स है उसे हमें खाने चाहिए। सबके अलग-अलग गुण एंड क्या उसमें बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, विटामिन होते हैं, तो हमें खाना चाहिए। चलो नेक्स्ट, हिंदी में बेटा हम लोग क्या लिखेंगे? आ, लास्ट मैंने आपको आ, लास्ट वाले वीडियो में मैंने अ से लेकर अ तक लिखना सिखाया था। अब हम लोग कुछ दिन क से लेकर ज्ञ तक रिपीट करेंगे बेटा। तो एक ही दिन में क से लेकर ज्ञ तक तो कंप्लीट नहीं करेंगे, कुछ आज करेंगे कुछ कल करेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करें, पहले लिखेंगे क, ठीक है। फिर उसके बाद क के बाद क्या लिखेंगे? ख, फिर उसके बाद क्या लिखेंगे? ग। ग के बाद क्या लिखेंगे? घ। और घ के बाद क्या आता है? अंग। ठीक है, जैसे मैम दूर दूर थोड़ा दे कर लेती है ना, लिखती है ना, वैसे ही भी आ, वैसे ही आप सब भी कोशिश करोगे कि थोड़ा गैप रहे और जो अक्षर है एक दूसरे से टच ना करे, सटे नहीं। अलग अलग दिखने से अक्षर को पहचाना बहुत आसान हो जाता है। अब अंगा के बाद क्या लिखेंगे? च। च के बाद क्या लिखेंगे? छ। छ के बाद क्या लिखेंगे? ज। ज के बाद क्या लिखेंगे बेटा? झ। और झ के बाद क्या लिखेंगे? या। फिर उसके बाद क्या लिखेंगे? ट। ट के बाद क्या लिखेंगे? ठ। ठ के बाद क्या लिखेंगे? ड। ड के बाद क्या लिखेंगे? ढ। उसके बाद लिखेंगे मूर्धन्य न। फिर उसके बाद क्या लिखेंगे? त। त के बाद क्या लिखेंगे? थ। थ के बाद क्या लिखेंगे? The. The के बाद क्या लिखेंगे? ध। और उसके बाद लिखेंगे दंतना। इसको बोलते हैं मूर्धन्य न और इसको बोलते हैं दंतना। तो आज हम लोग क से लेकर न तक ही लिखेंगे, बाकी जो है वो हम लोग नेक्स्ट डे लिखेंगे। तो आप भी इसी तरह से अपनी कॉपी में क से लेकर न तक लिखोगे। चलो नेक्स्ट मैथ्स। मैथ्स में हम लोग बेटा क्या लिखेंगे? आ, मैंने आपको लास्ट वीडियो में सेवेंटी तक लिखना सिखाया था। वैसे तो हंड्रेड कंप्लीट कर चुके हैं, बट हम लोग अभी रिवीजन कर रहे हैं। तो हम लोग सेवेंटी के आगे लिखना सीखेंगे। तो क्या लिखेंगे? Seven one seventy one, seven two seventy two, फिर इसके बाद क्या लिखेंगे? सेवन थ्री सेवेंटी थ्री, फिर उसके बाद क्या लिखेंगे बेटा? सेवन फोर सेवेंटी फोर, उसके बाद लिखेंगे सेवन फाइव सेवेंटी फाइव, उसके बाद क्या लिखेंगे? Seven six seventy six, seven seven seventy seven, seven eight seventy eight, seven nine seventy nine, eight zero eighty. तो आज हमने क्या लिखा? Seven one seventy one, seven two seventy two, seven three seventy three, seven four seventy four, seven five seventy five, seven six seventy six, seven seven seventy seven, seven eight seventy eight, seven nine seventy nine, eight zero eighty. तो इस तरह से आप भी अपनी कॉपी में सेवन वन सेवेंटी वन से लेकर एट ज़ीरो एट्टी तक कॉपी में लिखोगे। ठीक है बेटा? तो जो बच्चे ऑनलाइन क्लास नहीं ज्वाइन करते हैं, मैं उनके लिए बता दूं कि ऑनलाइन क्लास आपका एवरीडे होता है। नर्सरी के लिए ब्राइट लाइन ऐप में जाकर अपना नर्सरी लिंक लोगे और वहाँ से आप अपना क्लास ज्वाइन कर सकते हो। आपका टाइमिंग है ग्यारह बजकर बीस मिनट, यानी इलेवन ट्वेंटी में आपका Monday to Friday daily class होता है। Bye bye.